सर्वे भवंतु सुखिनः। तोड़ दो मन में बसी सब श्रृंखलाएँ। भाग दस। जो गुरु उपदेश के अनुरूप हो ग्रहण करें। महान आत्माएँ जब तक इस संसार में रहती हैं निरंतर बार बार अपनी वाणी उपदेशों के द्वारा शिष्यों को उत्साहित करते रहते हैं। हताशा, निराशा से बचाने के लिए दृष्टांत कथाओं के माध्यम से समझाते रहते हैं। शिष्य के मन को जिन विषय विकार व पाप रूपी जंजीरों ने जकड़ रखा है, उन्हें तोड़ने का अभ्यास शुरू करने के लिए समझाते हैं। संकीर्णता का त्याग करते हुए विशाल हृदय का बनने के लिए समझाते हैं। जैसे कि एक बूंद का कोई अस्तित्व नहीं, कुछ क्षण में ही विलीन हो जाती है, लेकिन ज्ञान उपदेश वाणी के अनुसार आचरण शिष्य को बूंद से सागर की तरह बना देता है, जिसका अस्तित्व सूर्य की तपन भी समाप्त नहीं कर सकती है, यानी कि जन्म मरण के चक्र से मुक्ति। महान आत्माओं का संदेश है कि हे शिष्यों, तुम अनंत समय से अज्ञान रूपी निद्रा में सोए हुए हो। तुम्हें तुम्हारी शक्ति का पता नहीं कि तुम कितने शक्तिशाली हो। तुम उस शेर की तरह बलशाली हो जिसे किसी का भय नहीं। उठो, दहाड़ मारो और अपने कल्याण के लिए जुट जाओ। जैसे कि एक हाथी के पैर में रस्सी बंधे हुए देखकर एक व्यक्ति ने महावत से प्रश्न किया कि यह इस रस्सी को क्यों नहीं तोड़ देता, यह रस्सी तो इसकी शक्ति के आगे कुछ भी नहीं। महावत ने कहा कि बचपन में ही मैंने इसके पैर में यह रस्सी बांध दी थी और इसने उस समय काफी जोर लगाया, लेकिन तोड़ नहीं पाया। अंततः इसने प्रयास करना ही छोड़ दिया। तो तुम यह विषय विकार व पाप रूपी रस्सी जंजीर को तोड़ सकते हो। अज्ञानतावश अनंत समय से तुम गलत पथ पर चल रहे थे। अब ज्ञान उपदेश वाणी तुम्हें गलत रास्ते पर जाने से सावधान करेगी। जो ज्ञान को कभी नहीं भूलता, ज्ञान के विपरीत कभी आचरण नहीं करता, उसका शिष्यत्व सार्थक हो जाता है, बंधन टूट जाते हैं। और जो अंतिम श्वास तक उल्लंघन करता है, वह बंधन में ही बंधा रहता है। यह अनमोल मनुष्य जन्म, यह मुक्ति प्राप्ति का अवसर, महान आत्माओं का महान उपदेश, सब कुछ निरर्थक हो जाता है, व्यर्थ हो जाता है। और ऐसे शिष्य अज्ञान की निद्रा में ही कामनाओं, वासनाओं के संग्रह के साथ इस संसार से विदा हो जाते हैं। सबका भला हो।